तो भाई jr ntr की अगली मूवी devara का glimpse आ चुका है, जिसको मैं अभी तक devara बोलता था, लेकिन glimpse को देखने के बाद पता चला है कि उसका एक्चुअली नाम devara है। और इस glimpse पर मेरे क्या रिव्यूज़ है मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले स्टोरी की बात करें तो स्टोरी रेड सी के अराउंड घूमती हुई नज़र आ रही है और ये कोई पायरेट्स के ऊपर फिल्म होगी ऐसा लग रहा है। Glimpse से पता चलता है कि सी पायरेट्स अपनी छोटी-छोटी नाव में सवार होकर कोई माल लूटने के लिए जा रहे हैं और jr ntr उस सी पायरेट्स को रोकने के लिए आता है। और ऊपर से glimpse के लास्ट में एक डायलॉग भी है कि
दरिया ने मछलियों से ज्यादा खून और खंजर देखे हैं, शायद इसीलिए इसे लाल समंदर कहते हैं।
तो उससे पता चलता है कि मोस्ट प्रोबेबली स्टोरी इसी समुंदर के अराउंड घूमेगी। Glimpse के बैकग्राउंड में एक इंग्लिश सॉन्ग धीरे-धीरे प्ले होता है जो कि devara के कैरेक्टर को रिवील करता है। सॉन्ग कुछ इस प्रकार है कि मैं इस समुंदर का राजा हूँ भाई, मेरे इस समुंदर को छुओगे भी तो मैं तुम्हारा काम तमाम कर दूंगा। ऊपर से पूरी फिल्म में बैकग्राउंड म्यूजिक दिया है मेरे personally favourite composer Anirudh sir ने, जिसकी बैकग्राउंड म्यूजिक बनाने में मास्टरी है, like Jawan, Jailer and so on. तो भाई म्यूजिक तो बड़ा तगड़ा होने वाला है। बात करते हैं एडिटिंग की, तो glimpse को काफ़ी प्रिसाइजली एडिट किया गया है, जो कि एक सस्पेंस और थ्रिल क्रिएट करता है इस मूवी के बारे में। और अंदर के न्यूज़ से पता चला है इस फिल्म में jr ntr double role में, यानी कि फादर एंड सन के रोल में दिख सकता है, जो हम जवान फिल्म के अंदर देख चुके हैं। मूवी के वीएफएक्स और एक्शन सीन की बात करें तो glimpse से पता चलता है कि वीएफएक्स और एक्शन सीन काफ़ी अच्छे होंगे और कलर कॉम्बिनेशन की बात करें तो वो भी बढ़िया नज़र आ रहा है। इस मूवी में सैफ अली खान मेन विलन का रोल प्ले करेगा। बॉलीवुड से जाह्नवी कपूर इस फिल्म के साथ साउथ में अपना डेब्यू करेगी और ये फिल्म फिफ्थ अप्रैल को सिनेमा घरों में रिलीज़ होगी। तो फाइनली भाई मुझे ये glimpse काफ़ी ज़्यादा पसंद आया और वैसे भी इंडिया में सी पायरेट्स पर फिल्म शायद कम ही बनती है, सो मैं डेफिनेटली एक्साइटेड हूँ इस फिल्म को लेकर। आपको glimpse कैसा लगा कमेंट करके मुझे बताओ और मैं मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।